Hi guys, welcome back to the channel TheCoders TV. तो यार देखो, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने बात करी थी Constructor Chaining के बारे में, ठीक है, और उसके पहले हम लोगों ने बात करी थी कंस्ट्रक्टर ओवरलोडिंग के बारे में, ठीक है। तो अब कंस्ट्रक्टर ओवरलोडिंग और Constructor Chaining को देखने के बाद हम देखते हैं Constructor Chaining हमने पहले समझा करंट क्लास में, जो कि हम दिस मेथड से यूज़ करते हैं, अचीव करते हैं। इसके बाद हम बात कर लेंगे एक बार, जस्ट ये रिवीजन टाइप की वीडियो है, constructor chaining in parent class. Let suppose ऐसे कोई इस तरीके से घुमा फिरा के पूछ लेता है कि Constructor Chaining करनी है Parent class में लेकर के, ठीक है। तो Constructor Chaining हम Parent class में कैसे करते हैं, देखो तुम लोगों के सामने ये एग्जाम्पल है। हम सीधा कोड की तरफ चलते हैं और सीधा कोड में कर, कोड में बात करते हैं कि किस तरीके से काम करेंगे, ठीक है। लेट सपोज हमारे सामने यहाँ पर एक क्लास बनी हुई है चाइल्ड, ठीक है। हम सिंपली यही एग्जाम्पल डिस्कस करने वाले हैं जैसे यहाँ पर है, ठीक है। अब यहाँ पर एक चाइल्ड क्लास है हमारे पास, हम चार क्लासेस ले लेंगे। यहाँ पर एक चाइल्ड है, एक है हमारे सामने पेरेंट, एक है हमारे सामने यहाँ पर ग्रैंड पेरेंट, ठीक है, एक है हमारे सामने यहाँ पर सुपर ग्रैंड पेरेंट, ठीक है। जैसा ही एग्जाम्पल है हम लोग यहाँ पर इसी तरीके से यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। सुपर ग्रैंड पेरेंट हो गया, ठीक है, ये समझ में आ गया होगा। अब let suppose super grand parent के पास एक कंस्ट्रक्टर है, जीरो आर्ग्यूमेंट कंस्ट्रक्टर, ठीक है। कैसा कंस्ट्रक्टर है? Zero arguments constructor. अब लेट सपोज एक हमारे पास कंस्ट्रक्टर है, या ये कह लो ये किसका कंस्ट्रक्टर है? सुपर ग्रैंड पेरेंट का कंस्ट्रक्टर है। किसका कंस्ट्रक्टर है? सुपर ग्रैंड पेरेंट का कंस्ट्रक्टर है। और लेट सपोज एक हमारे पास यहाँ पर ग्रैंड पेरेंट का कंस्ट्रक्टर है, ठीक है। सिमिलरली हमारे पास यहाँ पर एक पेरेंट का कंस्ट्रक्टर है, ठीक है। और सिमिलरली हमारे पास यहाँ पर एक चाइल्ड का कंस्ट्रक्टर है, ठीक है, ये हमारे पास चाइल्ड का कंस्ट्रक्टर है। अच्छा अब बताओ यहाँ पर अभी हम चाइल्ड का अगर ऑब्जेक्ट बनाते हैं, चाइल्ड का अगर हम लोग ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो क्या आउटपुट आएगा? हमेशा कभी भी मल्टीपल क्लासेस देख के और ये सोच के सब में कंस्ट्रक्टर बनाए, कभी भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर सिर्फ हमारे सामने चाइल्ड कंस्ट्रक्टर ही कॉल आउटपुट में आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि भाई यहाँ पर ये चाइल्ड क्लासेस कोई भी क्लास एक दूसरे को एक्सटेंड कर ही नहीं रही है, ठीक है। तो नाम पे मत जाओ grand parent, super grand parent, parent और चाइल्ड। यहाँ पर क्या कोई भी क्लास आपस में एक्सटेंड कर रही है? किसी भी कोई भी लेवल का इनहेरिटेंस यहाँ पर हो रहा है? नहीं हो रहा है। तो जब ये क्लास एक्सटेंड ही नहीं कर रही है तो इस चाइल्ड कंस्ट्रक्टर के अंदर जो super लगा होगा, वो एग्जीक्यूट ही नहीं होगा। जो यहाँ पर by default super JVM provide करता है, जो कि इस तरीके से लगा हुआ है यहाँ पर, वो एग्जीक्यूट ही नहीं होगा, क्योंकि वो जो जेवीएम जब इसको एग्जीक्यूट करने जाएगा देखेगा क्या इस चाइल्ड का कोई पेरेंट है, तो इस चाइल्ड का तो पेरेंट है ही नहीं, तो ये सिंपली चाइल्ड कंस्ट्रक्टर उसने प्रिंट कर दिया। लेकिन लेट सपोज इस चाइल्ड का कोई पेरेंट है, तो इस केस में आउटपुट क्या आएगा, पेरेंट कंस्ट्रक्टर और चाइल्ड कंस्ट्रक्टर, ठीक है। देखो पेरेंट कंस्ट्रक्टर चाइल्ड कंस्ट्रक्टर, ठीक है। अब ये यहाँ पर तुम चाहे super लगा दो या super ना लगाओ, बात एक ही है। ये देखो बात अभी भी एक ही आ रही है, आउटपुट सेम है। क्यों? क्योंकि बाय डिफॉल्ट जेवीएम ने super लगा रखा है। अब तुम इसमें ये सोचो ग्रैंड पेरेंट कंस्ट्रक्टर और सुपर ग्रैंड पेरेंट क्यों नहीं आया? क्योंकि भाई इस जब जेवीएम ने इस कंस्ट्रक्टर को एग्जीक्यूट किया और इस कंस्ट्रक्टर के उसने जो है डिफ़ॉल्ट super लगा देखा जो कि जेवीएम प्रोवाइड करता है, उसने जेवीएम ने ये देखा कि इस पेरेंट का तो कोई पेरेंट ही नहीं है, एक्सटेंड यहाँ पर लगा ही नहीं है, तो वो उसको नहीं कॉल करेगा ग्रैंड पेरेंट कंस्ट्रक्टर को, वो सिर्फ पेरेंट कंस्ट्रक्टर और चाइल्ड कंस्ट्रक्टर को ही कॉल करेगा। लेकिन लेट सपोज हमारे पास यहाँ पर एक्सटेंड लगा हुआ है ग्रैंड पेरेंट का, तो हमारे सामने यहाँ पर जेवीएम यहाँ से कॉल ऊपर कर लेगा ग्रैंड पेरेंट कंस्ट्रक्टर को, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे सामने आउटपुट क्या आएगा, grand parent constructor, parent constructor, child constructor, ठीक है। ये हमारे सामने आउटपुट आ जाएगा। इसी तरीके से लेट सपोज अगर ग्रैंड पेरेंट्स भी जो है एक्सटेंड कर लेते हैं किसको, सुपर ग्रैंड पेरेंट को, तो आउटपुट बिल्कुल बदल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बाय डिफ़ॉल्ट क्या हो रहा है, बाय डिफ़ॉल्ट सब कंस्ट्रक्टर के पास super लगा हुआ है, जेवीएम ने प्रोवाइड करा हुआ है, ठीक है, जेवीएम ने प्रोवाइड करा हुआ है। लेकिन लेट सपोज किसी कंस्ट्रक्टर के पास एक आर्ग्यूमेंट है लाइक this, तो उस केस में तुम लोग कैसे डील करोगे? उस केस में ये देखना पड़ेगा इस कंस्ट्रक्टर को कॉल कौन कर रहा है, ये लाइन कर रही है कॉल यहाँ से super, तो हम लोग क्या करेंगे, जेवीएम का दिया हुआ super हटाएंगे, एक्सप्लिसिटली यहाँ पर super लगाएंगे और टेन पास कर देंगे, तो प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी। अब लेट सपोज यहाँ से कंस्ट्रक्टर, यहाँ ये ग्रैंड पेरेंट कंस्ट्रक्टर जो है सुपर ग्रैंड पेरेंट को कॉल कर रहा है, सुपर ग्रैंड पेरेंट ने अपने में चेंजमेंट कर दिया और लिख दिया हमारे पास तो भैया डबल आर्ग्यूमेंट है, तो यहाँ से हमें जेवीएम का दिया हुआ super हटाना पड़ेगा और एक्सप्लिसिटली एक super लगाएंगे जिसके अंदर हम टेन कॉमा ट्वेंटी पास कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से काम करता है। अब लेट सपोज हम आउटपुट चलाएंगे तो अब भी हमारा एग्जैक्टली सेम आएगा आउटपुट, ठीक है। तो I hope यार ये तुम लोगों को वीडियो समझ में आई हो। देखो इसमें हम लोगों ने क्या क्या कॉन्सेप्ट पढ़ा, ठीक है, इसमें हम लोगों ने क्या क्या कॉन्सेप्ट पढ़ा। ये एक वीडियो कोई ऐसी इंट्रोडक्शन वीडियो नहीं है, इसमें हम लोग देखो super super method के बारे में हम लोग ने पढ़ा, ये हम लोग पहले समझ चुके हैं। अगर कोई नया आ रहा है ये वीडियो देख रहा है उसको समझ में नहीं आया तो super method के बारे में पहले ही वो जाके पढ़ ले, तभी ये वीडियो समझ में आएगी। हमने super method पढ़ा, ठीक है। हमने यहाँ पर ये देखा कि किस तरीके से Internal Working होती है super की।
ठीक है, Internal Working और ये सब हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पुरानी वीडियोस में। अगर कोई भी नया बंदा इस वीडियो को देख रहा है तो वो पहले पुरानी वीडियोस को जाके देखे, तब ये वीडियो समझ में आएगी। ठीक है, अब देखो यहाँ पर हमने ये सारी चीज़ें देख ली। हमने एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर ये देखा कि किस तरीके से हम Constructor Chaining करते हैं सुपर क्लास में। ठीक है, मतलब सुपर क्लास को इंक्लूड करते हुए। तो यहाँ पर देखो हमने Constructor Chaining कर रखी है, पहले ये कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, फिर ये कंस्ट्रक्टर, फिर ये कंस्ट्रक्टर और उसके बाद ये कंस्ट्रक्टर कॉल होगा। ठीक है, तो I hope ये वाला कॉन्सेप्ट तुम्हें समझ में आया हो। इसके पहले हम लोगों ने Constructor Chaining देखो ये पढ़ी थी करंट क्लास में, जिसके अंदर हम लोगों ने टेस्ट कंस्ट्रक्टर को मल्टीपल टेस्ट कंस्ट्रक्टर बनाए थे और दिस मेथड के थ्रू अचीव करा था। ठीक है, अब यहाँ पर हमने क्या देखा, constructor chaining in super class. तो ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल पुराना है उनके लिए जो वीडियोस स्टार्टिंग से देखते आ रहे हैं, सुपर के बारे में समझा है, दिस के बारे में समझा है। ठीक है, वो लोग इस कॉन्सेप्ट से अवेयर होंगे क्योंकि ये वाली चीज़ें हम लोग बहुत पहले यूज़ कर चुके हैं और समझ चुके हैं। लेकिन अगर कोई नया इस वीडियो को देख रहा है तो उसको मे भी ये चीज़ समझ में ना आई हो कि हम लोग यहाँ पर क्या डिस्कस कर गए हैं। तो पहले वो पुरानी वीडियोस देख ले, उसके बाद उसको ऑटोमेटिक ये वीडियो भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और समझ में आ जाएगा कि Constructor Chaining क्या होती है सुपर क्लास में लेकर के। ठीक है, तो I hope यहाँ पर तुम लोगों को चीज़ें समझ में आई होगी कि किस तरीके से हम super method का यूज़ करा। ठीक है, super method हमेशा अपने Parent कंस्ट्रक्टर को कॉल करता है, ये सब हमने समझा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ। Till then keep learning.